हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Maa papa rasoi में। चलिए आज बनाते हैं लौकी की सब्ज़ी। ऐसे बनाएँगे ना हर किसी को पसंद आएगी, जो नहीं भी खाते ना उनको भी पसंद आएगी। तो आज हम बनाएँगे लौकी की सब्ज़ी कुकर में, जो बहुत ही टेस्टी होती है। इसको आप चावल रोटी दोनों के साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। तो मैं आधा ही लौकी ले रही हूँ क्योंकि बहुत बड़ा लौकी था तो ज़्यादा हो जाता। अगर सूखी बनाती ना, पूरा बनाती तो भी हो जाता, लेकिन जब मैं इसको थोड़ी सी रसा वाली बनाऊँगी ना, इसीलिए इसको मैं आधा ली हूँ। उसके बाद तीन आलू को भी छील ली हूँ। मीडियम आलू है तो सभी को इकट्ठा धो लेते हैं। पहले धो के कट करेंगे। लौकी क्या है ना, पानी बहुत छोड़ता है, इसीलिए पहले कट करके ही, मतलब धो के ही कट करेंगे, पहले से नहीं कट करेंगे। उसके बाद धो ली थी, साथ में तीन से चार टमाटर भी ले ली थी। इधर से चॉपर निकाल ली थी और ना इधर मैं चाकू भी निकाल ली थी। और इधर भाई और बहन बात कर रहे थे, उनको उनसे थोड़ी सी बातें करते हुए मैं भी हँसी, मेरे को भी उनके बातें सुन के हँसी आ गई थी। और इधर मैं देखिए लौकी को कट कर ली थी बीच से। लौकी थोड़ी सी नहीं, बीज ना इसका ना थोड़ा सा मतलब कि बड़ा हो जा रहा था, बुढ़ा जैसे हो जा रहा था, लेकिन बुढ़ा हुआ नहीं था। तो लौकी को मैं चीरा लगा ली थी और थोड़ा सा इसको मोटा मोटा मैं कट कर ले रही हूँ। क्या है ना, इस तरह की सब्ज़ी बनाओ ना कुकर में तो इसको बारीक कट करके बनाओ ना तो उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आता है जितना बारीक मोटा मोटा कट करके। जैसे जितना बड़ा हम आलू सब कट करते हैं ना, उतना ही बड़ा लगभग कट करना है। सभी लौकी को मैं कट कर ली थी, आलू को भी साथ में कट कर लेंगे। आलू को भी मतलब कि बड़ा बड़ा ही कट कर रही हूँ लगभग। देखिए, देख पा रहे होंगे आप कितना बड़ा बड़ा कट कर रही हूँ। इतना बड़ा बड़ा कट कर लेंगे आलू को भी। सभी आलू को इसी तरह कट कर लेंगे। उसके बाद ना मतलब कि टमाटर को भी साथ में कट कर लेंगे। टमाटर को मैं लंबे लंबे कट कर ली हूँ, कर रही हूँ, क्योंकि ना टमाटर ये घर का है और ज़्यादा जल्दी ही गल जाता है, क्योंकि इसमें दवाई ववाई ज़्यादा पड़ा नहीं है। भाई मायके से लेके आया था, भाई आया है ना तो वही लेके आया था। और ये टमाटर के साथ ना मैं प्याज भी लंबे लंबे कट कर ली हूँ। छोटी छोटी साइज़ की प्याज है तो उसको भी लंबे लंबे कट कर रही हूँ, क्योंकि ना छोटी साइज़ की प्याज है तो चार प्याज ली थी और अगर बड़ी रहती तो एक या दो लेते तो भी हो जाता। उसके बाद सभी को कट करने के बाद इधर देखिए ऊपर से कुकर निकाल ली थी। कुकर मेरे से हाथ में आ नहीं रहा था, कुकर निकाल ली थी। और इधर देखिए गैस ऑन करके कुकर को चढ़ा देंगे। जब कुकर अच्छे से गर्म हो जाएगा ना, हाई फ्लेम पे चढ़ा दी थी, कुकर अच्छे से गर्म हो गया था तो तेल और सूखी मिर्च डाल दी थी, साथ में जीरा और सरसों एक एक चम्मच। उसके बाद देखिए लहसुन और मिर्च को, सॉरी अदरक और मिर्च को मैं कूट कूट दी थी बेलन डंडा से, क्योंकि मेरे पास ना कूटने वाला नहीं है खलबट्टा। और इधर देखिए कटा हुआ प्याज को भी डाल देंगे और इसको ना अच्छे से भून लेंगे, गोल्डन होने तक भून लेंगे। कुकर में थोड़ा सा भूनने दिखाई दिखाई नहीं दे रहा था क्योंकि कैमरा में इतना जूम करके नहीं वीडियो शूट कर पा रही थी, क्योंकि ना दिक्कत हो रही थी। तो इस तरह से करके भून लेंगे और ना इसको अच्छे से चला लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा चलाने के बाद ना इसमें नमक ऐड कर देंगे, हल्दी पाउडर एक चम्मच, धनिया पाउडर दो चम्मच करेंगे, सब्जी मसाला एक चम्मच, धनिया पाउडर दो चम्मच डाल दी थी। उसके बाद थोड़ी सी हम डाल देंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च। सूखी मिर्च मैं दो से तीन डाली हूँ, हरी मिर्च दो को कूट के डाली हूँ। और गिलास में जो कूटती कूटी थी ना मैं लहसुन सॉरी अदरक और मिर्च, उसी में थोड़ा सा पानी डाल के डाल देंगे और इसको अच्छे से चला देंगे।
चलाने के बाद ना थोड़ा सा इसको ढक्कन लगा के ना दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि टमाटर ना अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। दो से तीन मिनट के बाद इसको चेक करेंगे। देखिए टमाटर और मसाला ना बहुत अच्छे से भुन गया है, आप देख पा रहे होंगे। उसके बाद ना इसमें हम डाल देंगे आलू और लौकी को। आप चाहे तो ना लौकी और आलू को थोड़ा सा पहले से फ्राई करके डाल सकते हैं, लेकिन इतना सारा सब्ज़ी बनता है ना मेरे यहाँ, ज़्यादातर फ्राई करो ना काफ़ी सारा तेल लग जाता है। इसीलिए मैं ना अक्सर ना कोशिश करती हूँ कि सिंपल और मतलब कि एकदम टेस्टी खाना बनाने की कोशिश करती हूँ, ज़्यादा तेल ना डालूँ, ज़्यादा मसाला ना डालूँ, लेकिन नहीं बन पाता है कभी कभी और कभी कभी ना बहुत ही अच्छा बन जाता है। लेकिन आज की जो लौकी सब्ज़ी है ना बहुत ही टेस्टी बनी थी। ये देखिए अच्छे से थोड़ा सा चला लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के और ढक्कन लगाएँगे। मसाला वसाला डालने के बाद ना लौकी डालने के बाद थोड़ा सा ही पानी डालूँ मैं आधा कप के बराबर, क्योंकि लौकी में बहुत ज़्यादा पानी छोड़ देता है। और ढक्कन लगा के ना तीन सीटी मीडियम फ्लेम पे आने देंगे। आप सोचिए मत कि लौकी तीन सीटी करेंगे तो गल जाएगी होगी, लेकिन नहीं गलती है लौकी, एकदम खड़े खड़े रहती है लेकिन एकदम सॉफ्ट हो जाती है। और इधर मैं आटा डब्बा निकाल के आटा निकाल ली थी। आज मैं बना रही हूँ रोटी, सूखी रोटी बनाऊँगी क्योंकि गर्मी का मौसम है ना, तो पराठा पूड़ी ये सब खाओ ना ज़्यादा मज़ा नहीं आता है। और गर्मी के मौसम में जितना सिंपल खाना खाया जाए उतना ही अच्छा लगता है। उसके बाद आटा में डाल दी थी नमक और रोटी को मतलब कि आटा को ना अच्छे से मैं गूँथ ले रही हूँ। मेरे को सबसे गर्मी लगती है ना आटा गूँथते समय, इतनी गर्मी लगती है ना किचन के पास तो गैस ऑन कर, सॉरी पंखा तो ऑन कर ही नहीं सकते चूल्हा के पास। और इधर से मैं निकाली थी आटा को गूँथने के बाद ढक्कन ढक्कन लगा दी थी और इसको सेट होने के लिए छोड़ दी थी। तब तक देखिए कुकर में ना लगभग दो सीटी आया था और एक से डेढ़ सीटी आने दूँगी, उसके बाद ही बंद करूँगी। और इधर देखिए छोटे बर्नर पे रख दी थी कुकर को और इधर बड़े बर्नर पे रख दी थी तवा और मैं इधर रोटियाँ बेलना शुरू कर दी। रोटियाँ छोटी छोटी बना रही थी लेकिन बाद में ना बड़ी बड़ी बना दी क्योंकि टाइम चूल्हा के पास ना खड़े होने का मन नहीं कर रहा था। और देखिए बाहर देखिए कितनी कड़क की धूप दिख रही है ना। और ये देखिए रोटियाँ मैं फटाफट से सेक ले रही हूँ। और आज कमेंट करके मत बोलिएगा दोस्तों कि आज क्यों आप गैस में डायरेक्ट सेक रहे हो करके, क्योंकि ना आज इतनी ज़्यादा गर्मी थी ना फटाफट से सेक रही थी, क्योंकि तवे पे सेकते ना बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता। तो सब्ज़ी मेरी बन गई थी, उसको उतार दी थी और इधर फटाफट रोटी बेल ले रही हूँ मैं। इतनी गर्मी लग रही थी लेकिन फटाफट रोटियाँ बेल के तैयार कर ली, क्योंकि बहुत ज़्यादा रोटी बनती है मेरे यहाँ। मिनिमम पच्चीस से तीस रोटी तो बनती ही है। आप आटा देखे समझ पाते होंगे कि कितनी रोटी बनती है। फटाफट से गैस में सेक सेक के ना फटाफट से सभी रोटी को तैयार कर ली थी मैं। देखिए गैस में भी बहुत अच्छी सिकती है, लेकिन गैस का हमेशा खाना नहीं चाहिए, अच्छा नहीं रहता है। लेकिन आज ना थोड़ी सी अच्छी नहीं लग रही थी, गर्मी इतनी ज़्यादा लग रही थी, इसलिए मैं आज फटाफट से रोटी गैस पे ही सेक ली थी डायरेक्ट तवे पे ना सेक के। सभी रोटी को ख़त्म कर दी। और इधर देखिए ये जो आटा वाली बर्तन था ना उसको साइड कर ली, बाद में खाली कर दूँगी। और इधर देखिए लास्ट वाली रोटी भी बन के तैयार हो गई। और इधर देखिए बाबू आ गया था तब तक, और बाबू ना रोटी देख के बड़ा खुश हो रहा था, उसको रोटी खाना है करके बता रहा था। देखिए आप देख पा रहे होंगे कि रोटी खाना है करके, और गोदी में इसलिए नहीं रह रहा था क्योंकि गैस के पास ना बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी। तब तक मेरी सब्ज़ी भी ना ठंडी हो गई थी। ये देखिए आलू और लौकी की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनी थी, एकदम सिंपल सी बनी थी, सिंपल बेसिक मसाला से।
लेकिन टेस्टी बनी थी। साथ में निकाल दी मैं सब्ज़ी देखिए। और ये देखिए मेरी पड़ोसन वाली जो दीदी है ना, वो दी थी नारियल की लड्डू, घर पे बना वाला है। और ये देखिए साथ में रोटी रख दी थी। ये रहा आज मेरे दोपहर का खाना। कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरी वीडियो, मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों को भी ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा और अच्छी सी।